सितंबर महीनी का पहला सब्ताब बीच चुका है और पहला पखवारा भी खतम होने को है लेकिन देश के कई राज्यों में अभी भी मोंजुन सक्रिय है भारत के कई राज्यों में भारी बारिश का पुर्वानमान जताया गया है इन राज्यों में बिहार जारकन भी शामिल है जहां अगले कुछ दिनों तक अच्छी बारिश होने की उमीद है वहीं उत्री बिहार के ज्यादा तर इलाकों में तो भारी बारिश के चितावनी तक दे दी गई है जबकि दक्षिनी बिहार में समानिय से मध्यम बारिश के आसार है मौसमी ग्यान विभाग के मताबिक नीवन दबाव का शेत्र उत्तर आंदर प्रदेश दक्षिनोडी सा तटो से पश्यम मध्या और उससे सटे उत्तर पश्यम मेंगोल की खाड़ी पर स्थित है इसकारण इन हिस्सों में अच्छी बारिश हो सकती है इसे बीच अगले चार से पाँच दिनों के दुरान गुजरात, पूर्वी और दक्षिन फ्राइड वीपिया भारत में भारी बर्श जारी रहने की संभावना है अगले पांच दिनों के दौरान उत्तर पश्यमि भारत के मेदानी इलाकों में हलकी बारिश की गतिविदिया जारी रह सकती है वही राधानी दिल्ली की बात करें तो रायधानी दिल्ली और इसससटे इलाकों में फिलाल बारिश की कोई संभावना नहीं है आईमजी के मताबिक दिली में उमस भरी गर्मी का सिलसिला चाही रहेगा तो ही रायधानी लखनों समेथ यूपी के ज्यादा तर्जिलों में फिलाल बारिश के कोई संभावना नहीं है दूसरी और बिहार और जारखन में अगले कुछ दिनों तक अच्छी बारिश होने की असार है उत्री बिहार के अधिकतरी लाकों में भारी और दक्षिनी बिहार में समानिया से मध्यम बारिश की संभावना है बंगाल की खाड़ी के ऊपर बने कम दबाव शेतर के अगले 48 घंटे के दोरान और अधिक शक्तिशाली होने का नुमान लगाया गया है इसकी वज़े से पश्ची मेंगोल और जारखन में भारी बारिश हो सकती है भारतिय मोसम विभाग यानि आईमजी के अनुसार रायल सीमा और दक्षिन आंतरी करनाटक तटिया अंदर प्रदेश उत्री आंतरी करनाटक केरल में भारी वश्चा हो सकती है तेज हमाय चलने और बिजली चमकने की भी संभावनाय है वही तेलंगाना की बात की जाए तो तेलंगाना के भी कई हिस्सों में तटिया करनाटक में भी एक दो दिन में अच्छी वारिश होने की उमीद है मोसम विज्ञान विभाग ने देश के पश्चमी और पूर्वी हिस्सों में भारी बारिश का अंदेशा जताया है आयमजी के मताबिक आने वाले कुछ दिनों में गंगिया पश्चिमी बंगौल के साथ ही गुजरात के सोरास्ट और कुछ इलाकों में बिजली कड़कने और बागल गरजने के साथ भारी बारिश होने की संभावना है बिरो रिपोर्ट मार्के टाइम्स टीवी